Hello everyone, welcome back to my channel Pinkyroykiindianrecipe। स्वागत है आप सबका Pinkyroykiindianrecipe में। तो दोस्तों, ठंड के मौसम में हमारे यहाँ घर पे बने हैं भतुए के पराठे गर्मा गर्म। तो भतुआ के पराठे बहुत टेस्टी लगते हैं खाने में ठंडी के समय में, तो आप भी ट्राई करें अपने घर में ज़रूर। तो चलिए बनाते हैं। यहाँ पर हमने एक बड़े से बर्तन में बॉईल कर लिया है भतुए को और आलू को साथ में। तो नीचे हमारे आलू पड़े हैं, ऊपर से भतुआ है। तो आप लोग देख सकते हैं चूल्हे में हम इनको बॉईल कर लेंगे भतुए के और ढक के पका लेंगे दो तीन मिनट के लिए। तो दोस्तों आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर सात मिर्च ली है मसाले में और साबुत धनिया भी है, एक बड़ा चम्मच, एक चम्मच जीरा और मेथी दाना और हल्दी की गांठ भी है। तो हम भून लेंगे मसालों को एक तवे में। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं हमारा मसाला भुन चुका है सारा। तो हम इनको सिलबट्टे में पीस के रेडी करेंगे। यहाँ पर नमक भी साबुत रखा है, तो नमक अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग हम रखे हैं। तो दोस्तों आप लोग देख सकते हैं भतुआ हमारा उबल गया है, तो भतुआ को हमने निकाल लिया और आलू बॉयल हो रहे हैं अभी। तो यहाँ पर हमने सिलबट्टे में पीसकर मसाला भी तैयार कर लिया है, भुना हुआ मसाला, तो आप लोग देख सकते हैं। और आलू भी हमारे बॉयल हो चुके हैं, तो आलू भी हमने निकाल लिए है। तो इनको हम मैश करेंगे, आलू को और भतुआ को अच्छी तरह से मैश कर लेंगे हाथों से। तो दोस्तों आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर हम आलू और भतुए को अच्छी तरह से मैश कर रहे हैं हाथों से, और इसी में हम मसाला भी मिक्स कर देंगे। तो हाथों से हम आलू को तोड़ लेंगे अच्छी तरह से और भतुए को भी मिक्स कर लेंगे। दोस्तों ठंडी के मौसम में भतुए के पराठे बहुत अच्छे लगते हैं खाने में, आप भी अपने घर में ज़रूर बनाएं। आप चाहे तो काट के बना सकते हैं ऐसे ही कच्चा आटा मिला के। तो यहाँ पर हमने धनिया पत्ता भी मिला दिया है, धनिया पत्ता को भी हम अच्छे से मिला देंगे भतुए में, भतुए के मिक्सचर में। तो यहाँ पर हमने ऑयल एक कटोरी में रख लिया है, हम बनाएंगे चूल्हे में भतुए के पराठे। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं मैंने इस तरह से लोई को कर लिया है, हाथों से उसमें होल कर लिया है और दो बड़ा चम्मच भर दिया है हमने मिक्सचर को। तो इस तरह से हम फोल्ड कर लेंगे लोई को, जिससे हमारा भतुआ एक भी बाहर न निकले, भतुआ का पीठा। तो ये देखिए हमने इस तरह से लोई को फोल्ड कर लिया है और आराम आराम से बेलेंगे, जिससे हमारा आलू का भतुआ का मिक्सचर बाहर न निकले। इस तरह से हम आराम आराम से बेल लेंगे। तो हम पराठे को पूरा गोल बेलेंगे। तो आप लोग देख सकते हैं दोस्तों हम आराम आराम से बेल रहे हैं, जिससे हमारा भतुए के मिक्सचर एक भी बाहर नहीं निकला।
तो बेल के हमारा रेडी हो चुका है तो हम डाल देंगे तवे में। तो आप लोग देख सकते हैं चूल्हे में हम लोग बना रहे हैं भतुए के पराठे। तो हम लगा लेंगे, एक तरफ़ से हमारा पराठा हो चुका है, सिक चुका है तो हम लगाएँगे इसमें ऑयल। तो दोस्तों हम ज़्यादा लाइट तेज़ नहीं है तो लाइट होने की वजह से काला काला आ रहा है तो आप लोग देख सकते हैं, एक तरफ़ से पलटा देंगे। और चूल्हे में बनाए तो बहुत टेस्टी लगता है। दोस्तों आप भी एक बार चूल्हे में ज़रूर बना के देखें तो मेरे मायके में चूल्हे में ही बनता है ज़्यादातर। जब मैं अपने ससुराल में थी तो गैस में बनाती थी। तो पलटा देंगे इस तरह से, एक तरह से हमारा अच्छी तरह से पराठा सिक गया है भतुए का। तो दोस्तों आप लोग देख सकते हैं हमारा भतुआ का पराठा सिक गया है तो हम नीचे निकाल लेंगे एक प्लेट में। तो दोस्तों हमारा भतुआ का पराठा सिक के रेडी हो चुका है तो हम एक प्लेट में निकाल लेंगे। और इसी तरह से हम सारे भतुए के पराठे चूल्हे में बना के रेडी कर लेंगे। तो दोस्तों आप गर्मा गर्म पराठों को टमाटर की चटनी के साथ सर्व करें, आपको खाने में बहुत टेस्टी लगेंगे और बहुत अच्छे लगेंगे ठंडी के समय में। तो इसी तरह से हम बना के रेडी कर लेंगे। तो दोस्तों अगर आपको मेरा भतुए के पराठे का रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक करना, सब्सक्राइब करना और सपोर्ट करना। ज़्यादा से ज़्यादा बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लेना ताकि मेरी हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपके पास तुरंत पहुँचे। तो आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर मेरा भाई चटनी के साथ खा रहा है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक न्यू रेसिपी के साथ, तब तक लिए thank you, bye bye.